कि अगे खुछ यह लो फ्रेंड्स स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल मैं था मेटीन पर्ट साला मैं आज मैं आपको इंटिग्रल केलकुलस की इंट्रोडक्शन दूगा, तो ये जो हमारा टॉपिक है फ्रेंड्स इंटीग्रल केलकुलस ये जैम के पॉइंट marks contain करता है और friends अगर आप integral calculus अच्छे से सीख जाते हो तब ही आप vector calculus सीख सकते हो तो friends vector calculus भी आपका 12 to 13 marks का आता है तो मतलब integral calculus तो आपको पढ़ना ही पढ़ना है अगर आपको jam के अंदर बहुत ही अच्छी लेकर आनी है तो friends मैं आपको integral calculus किस तरीके से पढ़ाऊंगा मैं यह आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा तो friends integral calculus को मैंने चार parts के अंदर divide किया हुआ है friends one by one मैं सारे parts को pick करूंगा और इन पर proper assignments आपको मिलेंगे assignments में क्या होगा assignments में आपको previous year में जितने भी concepts आए हैं उन सारे concepts के एक या दो questions मिलेंगे और अगले जैम के पेपरों में जिस टाइब के questions पूछे जा सकते हैं उन सारे concepts को भी mathematical पार्शाला की top faculties ने assignments में डालाए तो friends आपको assignments तो बहुत seriously attempt करने उसके बाद जैसा कि last year जो जैम का paper हुआ था उसमें हमारे test series से direct concept या फिर direct question भी आये थे तो friends जो integral calculus का जो हम आपको test बना के देंगे वो भी मतलब बहुत अच्छा test बना के देंगे बस आपको one by one हमें follow करते हुए चलना है और आपको friends जितने variety के examples मैं यहां इस board पर करा दूँगा उतना मतलब आपको कहीं नहीं मिलेगा तो friends सबसे पहले मैं आपको पढ़ाऊंगा definite integration definite integration हमने 11th class में पढ़ाए 12th class में पढ़ाए और जिन friends ने IIT यही advance की तैयारी करी है उन्हो नहीं अटकेगा मतलब आपको पूरा जैसे की beta gamma function यह हमारे लिए नया topic है तो इसको हम बहुत अच्छे से पढ़ेंगे summation of series तो summation of series यहां पर material calculus का use होता है तो इसको भी हम पढ़ेंगे उसके बाद lebanitz rule, lebanitz rule मतलब यह 3 to 5 marks का exam में आता ही आता है तो lebanitz rule को तो मतलब बहुत ही अच्छे से सीखना है और यह simple topic है यानि कि अगर आपने इसके minimum 15 to 20 question भी कर लिए तो exam में इसका question गलत नहीं होगा और हमेशा आता ही आता इसका question उसके बाद length of curve यह भी बहुत easy सा concept है इस पर भी numerical answer type में question पूछ लिया जाता है उसके बाद friends area of curves अब यहां से हमारी geometry start होती है friends यानि कि आपको geometrically visualize करना आना चाहिए आपको functions के graph वनाने आने चाहिए आपको 3D में surface देखना आना चाहिए तो यह सारी चीजे भी मैं आपको बताने वावा हूँ मतलब बहुत ही अच्छे से geometrically visualize भी करवाने वाला हूँ तो friends जो हमारा function of several variable का course है उसको भी आप बिलकुल one by one उसमें जो videos है उनको बहुत ही अच्छे से देखते हुए चलो क्योंकि integral calculus वहां से थोड़ा थोड़ा link होता हुआ चलेगा और vector calculus त मतलब question आता ही आता है उसके बाद area of curves में friends हम area by revolution इस topic को भी पढ़ेंगे यानि कि friends आप rotation को involve कर दो तो मतलब इस type के questions भी अब jam में पूछे जाने लगे हैं उसके बाद friends हम पढ़ेंगे surface area तो surface area को सीखने के लिए आपको थोड़ा surfaces को 3D के अंदर visualize करना आना चाहिए तो व बनता है उसके बाद पूरे jam का सबसे difficult topic जो students हमें बताते हैं कि sir हमें triple integration और volume में बहुत problem होती है तो लोगों को problem क्यों होती है तो इसलिए problem होती है कि वो diagrams को geometrically visualize नहीं करते तो आपको यहाँ पर different variety के question कराई जाएंगे और बिल्कुल आपको geometrically भी समझाया जाएगा और calculation भी मतलब मैं आपको सारा last answer निकाल के बताऊंगा volume volume का अभी jam 2019 में मतलब काफी question आये तो volume by revolution अब यहां से भी jam question पूछने लगाए तो volume by revolution भी हम अच्छे से पढ़ेंगे तो friends यह हमारा integral calculus का introduction था तो अब जो हमारी next class होगी उसमें मैं आपको यहां से start करूँगा तो one by one आप हमें follow करते हुए चलो assignments को proper solve करो आप proper test दो और यह सब अगर आपने कर लिया तो friends बस आपको और कहीं जाने की जरूत नहीं है मतलब आपका jam के अंदर integral calculus का जितना भी portion आएगा आप maximum attempt कर के आओगे और सही भी कर के आओगे तो friends अब हम next class चे से start करते हैं Thank you friends